शुद्ध जल होता है ऑप्शन ए अम्लीय, बी क्षारीय, सी उदासीन, डी इनमें से कोई नहीं। तो शुद्ध जल क्या होता है? तो उदासीन होता है। कैसे होता है? तो इसका हम लोग विश्लेषण करते हैं। जैसे देखिए तो अम्लीय सात से अगर कम होगा तो अम्लीय हो जाएगा, और सात से अगर अधिक हो गया तो क्षारीय हो जाएगा, और सात हो गया तो उदासीन हो जाएगा। यानी शुद्ध जल का पीएच मान जो होता है सात होता है, इसीलिए ये उदासीन हो गया। नेक्स्ट पेज पर हम लोग थोड़ा अच्छा समझ लेते हैं। जैसे यहाँ आप देखिए तो ये यहाँ जीरो हो गया, यहाँ ये चौदह हो गया और ये सात हो गया। सात उदासीन हो जाएगा और ये हो जाएगा क्षारीय और ये हो जाएगा अम्लीय। यानी सात से कम गया तो अम्लीय और सात से इधर बढ़ गया तो ये क्षारीय हो जाएगा, और सात से अगर कम जाएगा तो अम्लीय और सात हो जाएगा तो उदासीन हो जाएगा। पीएच का फुल फॉर्म होता है power of hydrogen, power of hydrogen, hydro power of hydrogen होता है। और पीएच का खोज किसने किया? तो सोरेनसन ने किया है। सोरेनसन, जगह कम है ऐसे समझ लिए। पीएच का खोज सोरेनसन ने किया है और 1909 में किया है, 1909 में किया है। यह मिटा के आपको बता रहा है, 1909 में सोरेनसन ने किया है, ठीक ना। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सत्य है? Option A Shoaib Akhtar Rawalpindi express, option B Javagal Srinath Mysore express, option C Paes व भूपति इंडियन एक्सप्रेस, डी इनमें से सभी। तो शोएब अख्तर को रावलपिंडी एक्सप्रेस बोलते हैं, सही है। जवागल श्रीनाथ को मैसूर एक्सप्रेस बोलते हैं, बिल्कुल सही है। पेस व भूपति को इंडियन एक्सप्रेस बोलते हैं, बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी क्या है, सही है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग।
अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ऑप्शन ए साइट्रिक अम्ल, बी एसिटिक अम्ल, डी लैक्टिक अम्ल और सी सॉरी सी लैक्टिक अम्ल, डी टार्ट्रिक अम्ल। तो देखिए तो साइट्रिक अम्ल किसमें पाया जाता है? तो नींबू में पाया जाता है। साइट्रिक अम्ल नींबू में पाया जाता है। उसके बाद एसिटिक अम्ल जो है सिरका में पाया जाता है। उसके बाद लैक्टिक अम्ल जो है दूध में पाया जाता है। उसके बाद टार्ट्रिक अम्ल जो है अंगूर या अंगूर में भी पाया जाता है और इमली में भी पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी टार्ट्रिक अम्ल। अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो टार्ट्रिक अम्ल। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।